नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें, Sonakshi Sinha और zaheeriqbal की शादी को लेकर चर्चाएं हमेशा से तेज रही है। बात की जाए Sonakshi Sinha की शादी को लेकर तो बिहार की राजधानी यानी पटना में किस तरह से माहौल बना था ये किसी से छिपा नहीं था। Sonakshi Sinha के पिताजी यानी शत्रुघ्न सिन्हा को लेकर कई विवादित बयानबाजी सामने आने लगे थे। शत्रुघ्न सिन्हा का साफ तौर पे कहना था कि बिहार की बेटियों को अपने मर्यादा, अपनी संस्कृति को बनाए रखना चाहिए। लेकिन जैसे Sonakshi Sinha शादी कर लेती है एक अलग समुदाय यानी zaheeriqbal से, इसके बाद शत्रुघ्न सिन्हा के साथ साथ उनका परि-, अ, पूरा परिवार विवादों में आ जाता है। उनके भाइयों की बात की जाए लव कुश, उनके नाम को बदलने की भी बातें सामने आने लगी थी। लेकिन Sonakshi Sinha इस वक्त अपने पति zaheeriqbal के साथ खुशनुमा जिंदगी व्यतीत कर रही है और सोशल मीडिया पे भी कई तस्वीरें वो आए दिन साझा करती रहती है। बात किया जाए Sonakshi Sinha की इस वक्त की बड़ी खबर की तो Sonakshi Sinha के आंखों से फिर से एक बार आंसू टपक गया और ये चर्चे का विषय बन गया। आखिर क्या मामला हो गया कि Sonakshi Sinha जहां बात करती थी अपने पति zaheeriqbal के साथ हमेशा खुशनुमा जिंदगी की, वहीं उनके आंखों से आंसू कहीं ना कहीं ये लोगों के लिए काफी चर्चे का विषय बन गया है। सोशल मीडिया का ट्रेंड है, लेकिन सोनाक्षी की एक भी पोस्ट जाहिर होती है तो लोगों का कई विवादित टिप्पणियां और कई कमेंट्स आने शुरू हो जाते हैं। लोगों का साफ तौर पे कहना है कि सोनाक्षी का पति उन्हें खुश नहीं रखता है, यानी उन्हें भी कई, अ, फ्रिज में ऐसे तरह की तमाम चीजें और विवादित कमेंट्स आने शुरू हो जाते हैं। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर सोनाक्षी को फिर से अपने परिवार की याद सताई। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिर मामला क्या है। आपको बता दें कि इंडिया बेस्ट डांसर सीजन 4 के अपकमिंग एपिसोड में बॉलीवुड के लवेबल कपल यानी कि zaheeriqbal और Sonakshi Sinha गेस्ट बनकर आने वाले हैं। वहीं सोनाक्षी ज़हीर के साथ सभी कंटेस्टेंट जश्न ईद सेलिब्रेट करेंगे और शो में ईशानी की इमोशनल परफॉर्मेंस देख सोनाक्षी रोने लग गई। आपको बता दें कि सोनाक्षी का रोना लोगों के लिए काफी चर्चे का विषय बन गया है। ईशानी ने मां बेटी के प्यार को डेडिकेट करते हुए परफॉर्म किया था। कैसे एक बेटी शादी के बाद मां का दामन छोड़ नई गृहस्थी बसाती है, वहीं मां के जज्बात को एक्ट में दिखाने की कोशिश की गई थी और मां बेटी की दिल छू लेने वाली इस परफॉर्मेंस को देख सोनाक्षी रोने लगती है। वो, अ, प्रोमो में अपने आंसू पोंछते हुए नजर आई। उन्होंने ईशानी के एक्ट की जमकर तारीफें भी की। वो कहती हैं कि बहुत खूबसूरत परफॉर्मेंस थी। लेकिन इस वक्त की बड़ी बात हो जाती है, ज़हीर और सोनाक्षी ने शो में अपनी लव स्टोरी और शादी पर भी बात की। दोनों ने स्टेज पर रोमांटिक डांस भी किया और इंडियाज बेस्ट डांसर 4 के लोगों का दिल खोलकर प्यार मिल रहा है। हर एपिसोड में मेकर्स नई थीम क्रिएट करने की कोशिश भी करते रहें। इस दौरान कई लोग वहां मौजूद रहे। आपको बता दें कि शो में करिश्मा कपूर, गीता कपूर और टेरेंस लुइस जज कर रहे हैं। वहीं करिश्मा को सालों बाद स्क्रीन पर देखकर फैंस काफी खुश हैं। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि सोनाक्षी के रोने का यानी आंसू टपकने का राज क्या था, यानी कि ईशानी ने जो परफॉर्म किया उसमें साफ तौर पे उन्होंने शादी के बंधन और मां से जुदाई की आ, जो भावनाएं होती है उसे सामने रखी और यही देखकर सोनाक्षी के आंखों से आंसू गिर जाते हैं। और ये लाजमी भी है क्योंकि सोनाक्षी की शादी के बाद कई चर्चाएं तेज थी, उन्हें उनके परिवार से अलग कर दिया गया। बिल्कुल अभी भी सोनाक्षी के भाई उनसे मिलने नहीं जाते हैं और सोनाक्षी आए दिन अपने भाइयों को मिस तो जरूरी करती है। माँ का प्यार क्या होता है ये सोनाक्षी से अच्छा कोई नहीं जान सकता, लेकिन उनकी शादी ने उन्हें उनके परिवार से अलग कर दिया है। आए दिन Sonakshi Sinha भले ही दावा करती हैं कि वो अपने जीवन में काफी ज्यादा खुश है, हालांकि उनकी शादी लव मैरिज थी, लेकिन लव मैरिज होने के बावजूद उन्होंने जो अलग समुदाय से शादी कर लिया ये उनके लिए खतरे की घंटी या फिर कहा जाए तो सबसे ज्यादा विवादों में रहने का कारण बना, उनके परिवार से अलग होने का कारण बना। आए दिन लव कुश भी उनसे मिलने नहीं जाते हैं। रक्षाबंधन जैसे त्योहार पे सोनाक्षी अपने भाइयों के साथ तस्वीरें भी पोस्ट नहीं करती, इसे भी लेकर कई विवादित बयान उनके सामने आते हैं। यानी Sonakshi Sinha आए दिन डिप्रेशन के साथ साथ कई विवादों बयानों की वजह से अपने लाइफ में काफी ज्यादा परेशान रहती है, लेकिन उन्हें उनका पति यानी ज़हीर इकबाल का साथ इस वक्त मिल रहा है, इसलिए वो अपनी जीवन काफी खुशी से व्यतीत करी है। तो आज के इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।